Hello friends, welcome to Ruchifoodworld. आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दियों की स्पेशल सब्जी पालक और मटर। palakmatar की सब्जी सर्दियों में बहुत अच्छी लगती है खाने में। और चलिए तो आज बनाते हैं palakmatar की सब्जी। जो रेसिपी मैं बना रही हूँ वैसे आप बनाएँगे तो ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। सबसे पहले मैंने पालक को उबाल लिया और उसको अच्छे से कर लिया है ब्लेंड। ये देखिए मैंने पालक को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और फिर मैंने प्याज को स्टीम करके अब उसे ब्लेंड कर लिया है मैंने। ये देखिए प्याज हमारा ब्लेंड हो गया है और पालक भी ब्लेंड होके मैंने निकाल लिया है। और अब पीसेंगे हम टमाटर को। सारा ब्लेंडिंग का काम मैं पहले कर ले रही हूँ, उसके बाद बनाएँगे हम सब्जी। टमाटर भी ब्लेंड होके निकल गया है और ले रही हूँ मैं बटर। एक कप के करीब बटर लिया है और इसे कर लेते हैं पहले फ्राई। तेल गरम हो गया था तो मैंने बटर उसमें डाल दिया है। बटर को थोड़ा फ्राई करके निकाल लेंगे। बटर हमारा फ्राई हो गया। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी डाल दिया था फ्राई करते समय। बटर निकाल लिया मैंने और अब इसी तेल में डाल दूँगी मैं मेथी और छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का डाला है मैंने, बस और कुछ नहीं डाल रही है। अब डालूँगी मैं अदरक लहसुन कुटा हुआ। आप चाहे तो पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। मिर्ची मैंने इसमें यूज नहीं की है, चाहे तो यूज कर लीजिए। अब डाल दिया है मैंने प्याज का पेस्ट और इसे थोड़ा सा भुनने के बाद इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट और फिर इसे हम भुनेंगे। दो मिनट के करीब तेज आंच पे भुनने के बाद इसमें हम डाल देंगे हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर और नमक और फिर इसे करेंगे हम फ्राई। अब इस मसाले को करीब पाँच से सात मिनट के लिए फ्राई करना है। थोड़ी देर तो हम तेज आंच पे फ्राई करेंगे, उसके बाद इसे ढक देंगे थोड़ी देर के लिए।
देखिए, पाँच मिनट हो गए थे तो मैं अब इसे फिर से अच्छे से चला रही हूँ। दो तीन मिनट और पकाने के बाद इसमें आप डाल दीजिए पालक का पेस्ट और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए, थोड़ा दो तीन मिनट के बाद इसमें मटर भी डाल देना है। बहुत ही सिंपल सब्ज़ी है, कोई ख़ास टेक्निक नहीं है इसे बनाने में। अच्छी बहुत लगती है। जिन बच्चों को, जो बच्चे हरा पालक वालक नहीं खाना चाहते हरी सब्ज़ियाँ, उनको भी आप ये पालक की सब्ज़ी खिला सकते हैं। वो भी बड़े मज़े से खाएँगे, पूड़ी के साथ खिलाइए या चावल के साथ। देखिए, ढक के मैंने थोड़ी देर और पका लिया था और अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालते हैं हम, लेकिन फिर भी इतना डालते हैं कि ग्रेवी बन जाए अच्छी सी, क्योंकि हम लोग को इसे चावल के साथ खाना था। अगर आप रोटी के साथ खाना चाहें या पूड़ी के साथ, थोड़ा कम पानी डाल सकते हैं। ये देखिए, पानी अब बॉयल हो गया और सब्ज़ी पूरी तरह बन के रेडी हो गई है और मैंने इस पर डाल दिया है धनिया पत्ता और अब इसे हम कर लेंगे सर्व चावल के साथ। थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च आप चाहे तो डाल सकते हैं। हमारे यहाँ तो सर्दियों में ये खूब बनता है, आप लोग भी बनाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel. Thank you.